नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि हिमाचल प्रदेश में जो है एक साथ चौतालीस नए कोरोना पॉजिटिव मामले जो हैं आए हैं। तो कहां से कितने मामले जो हैं आए हैं, इसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बन रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को जो है वो शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं आप कि बैंक मैनेजर अस्पताल की महिला कर्मचारी समेत जो है चौतालीस कोरोना पॉजिटिव मामले जो हैं आज आए हैं। तो आगे बताया है कि हिमाचल प्रदेश में आज शुक्रवार को चौतालीस कोरोना पॉजिटिव मामले जो हैं अभी तक आ चुके हैं, जिसमें से ऊना में पंद्रह, चंबा में तेरह और सिरमौर ज़िले में जो है सोलह कोरोना पॉजिटिव मामले आए हैं। ऊना ज़िले में दो बैंक कर्मियों समेत जो है पंद्रह कोरोना पॉजिटिव मामले जो हैं सामने आए हैं। क्षेत्रीय अस्पताल ऊना की एक महिला कर्मचारी भी कोरोना संक्रमित पाई गई है। अंब उपमंडल के लोअर अंदौरा का बावन वर्षीय व्यक्ति भी संक्रमित पाया गया है। यह जम्मू से लौटा है और संस्थागत क्वारंटीन में था। हरोली उपमंडल के गांव सैंसोवाल में उनचास वर्षीय महिला और उसका इक्कीस वर्षीय बेटा भी संक्रमित पाया गया है। यह परिवार जालंधर से लौटा है। ऊना उपमंडल के गांव बहडाला का उन्नीस वर्षीय युवक भी पॉजिटिव पाया गया है। यह संक्रमित के संपर्क में आया था। ऊना शहर के वार्ड दो का पैंसठ वर्षीय बुजुर्ग कोरोना पॉजिटिव हुआ है। यह पिछले कुछ दिनों से बीमार चल रहा था और क्षेत्रीय अस्पताल में डायलिसिस करवा रहा था। वहीं ऊना उपमंडल की ही पीएनबी ब्रांच रक्कड़ कॉलोनी का पैंतीस वर्षीय मैनेजर संक्रमित पाया गया है। संक्रमित के संपर्क में आने के बाद इसका सैंपल लिया गया था। हरोली उपमंडल के बाथू गांव का चौबीस वर्षीय युवक पॉजिटिव पाया गया है। यह कुवैत से लौटा था और संस्थागत क्वारंटीन में था। वहीं कांगड़ा जिले के देहरा के गांव सेहरी के आए पचास वर्षीय व्यक्ति के कोरोना रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है। यह हरोली के पंजावर में सहित स्थित पीएनबी बैंक का कर्मी है। संक्रमित के संपर्क में आने के बाद इसका सैंपल हुआ था। भड़ोलियाँ कलां का अट्ठाईस वर्षीय सेना का जवान भी संक्रमित पाया गया है। यह उत्तराखंड से लौटा था और संस्थागत क्वारंटीन में था। संतोषगढ़ के वार्ड दो का चौतालीस वर्षीय व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। क्षेत्रीय अस्पताल ऊना की छत्तीस वर्षीय महिला कर्मी पॉजिटिव पाई गई है। यह भी संक्रमित के संपर्क में आई थी। गांव सलोह का इकतीस वर्षीय युवक कोरोना संक्रमित जो है पाया गया है। गांव टक्का गांव की अट्ठातीस वर्षीय महिला जो है संक्रमित पाई गई है। फ्लू के लक्षणों के चलते इसका सैंपल हुआ था। गगरेट का उनतीस वर्षीय युवक कोरोना पॉजिटिव हुआ है। फ्लू के लक्षणों के चलते इसका सैंपल लिया गया था। वहीं ऊना उपमंडल के मलाहत का 24 वर्षीय युवक पॉजिटिव पाया गया है। फ्लू के लक्षणों के चलते इसका सैंपल हुआ था। सीएमओ ऊना डॉक्टर रमन शर्मा ने 15 नए कोरोना पॉजिटिव केस आने की जो है पुष्टि की है। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं चौतालीस नए मामले जो हैं अभी तक आज आ चुके हैं। तो दोस्तों ये थी अभी की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।